Hindi club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से सातवें चरण से संबंधित है। रजनी सर का एक और ट्वीट आया है, उसको पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले एक चीज़ बता दें कि पिछला जो वीडियोस हमने अपलोड किया उस पर बहुत सारे कमेंट आए हैं और भी अपने मुद्दे जोड़े हैं कि इसके कारण नहीं हो सकता है, चाहे इसके कारण नहीं हो सकता। कुछ अभ्यर्थी का ये कहना था कि होना चाहिए क्योंकि उनका एकेडमिक कम है। तो बहुत सारे मुद्दे हैं और किसी ने ये कहा कि जो रिक्ति था पिछला में उसके बारे में आपने पूर्ण रूप से चर्चा ये नहीं किया कि महिलाओं का सीट रिक्त रह गया। देखिए, प्रत्येक चीज़ को एक वीडियोज़ में इंक्लूड नहीं किया जा सकता, प्रत्येक चीज़ को एक वीडियो में कैसे इंक्लूड किया जा सकता है। तो कुछ पॉइंट था और भी पॉइंट आपने जोड़ा कि इसके कारण नहीं हो सकता है, कि सारे पॉइंट जोड़ा जा सकता है, लेकिन छोटा सा हमने एक वीडियो बनाया था। फिलहाल इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। ये जो है रजनीश सर ने अभी क्या ट्वीट किया है, बहुत अच्छा, बहुत प्यारा सा ट्वीट उन्होंने किया है। अब शिक्षक बहाली से जुड़े मुद्दे पर शायद ट्वीट ना करूं। देखिए, किसी को भी ज़्यादा, मान लीजिए कोई जानकारी आपको दे रहा है, तो ज़्यादा इन्हें परेशान करने की ज़रूरत नहीं है। अब मामला क्या है वो मैं आपको बताऊं। इन्होंने जानकारी दिया कि इनको टारगेट ना करके किसी और को किया जाए, लेकिन इन्होंने शुरुआत किया है तो टारगेट इन्हीं को किया गया है, क्योंकि जो भी अभ्यर्थी पहले से इंतजार, देखिए मामला आया क्या, जो अभ्यर्थी पहले से इंतजार कर रहे हैं, बहुत दिनों से इंतजार कर रहे हैं, उन्हें एकाएक झटका लगे तो कुछ तो दिक्कत है। ठीक है, इन्होंने क्या लिखा है वो पढ़ते हैं। अब शिक्षक बहाली से जुड़े मुद्दे पर अब शायद ट्वीट ना करूं क्योंकि आप लोगों को शायद जानकारी साझा करना पसंद नहीं। कोई नहीं, इंतजार तो कीजिए क्योंकि घोषणा बाकी है। और इन्होंने आगे क्या जोड़ा, घोषणा बाकी है, लेकिन इन्होंने आगे क्या जोड़ा, ये सच है कि सातवें फेज की बहाली ऑनलाइन होगी। इन्होंने क्लियर लिखा है, ये सच है कि सातवें फेज की बहाली ऑनलाइन होगी। बाकी मैंने ये कहाँ लिखा कि SUPER TET सातवें फेज में ही लागू होगा। जी हाँ, इन्होंने नहीं लिखा था कि सातवें फेज में ही SUPER TET लागू होने जा रहा है। उन्होंने लिखा कि SUPER TET होने की संभावना है, यूपी की तरह यूपी के तर्ज पे होगा। लेकिन इन्होंने अभी ये क्लियर कर दिया, थोड़ा सा और भी खुल गए, थोड़ा सा और खुल के उन्होंने बताया कि मैंने ये कहाँ लिखा कि SUPER TET सातवें फेज़ में ही लागू होगा। लेकिन एक चीज़ है कि जो भी अभ्यर्थी ना जो इंतज़ार कर रहे हैं ना, आड़े हाथ किसी को ले रहे हैं, उनको इंतज़ार है बहुत दिनों से कि शिक्षक बहाली प्रक्रिया स्टार्ट हो और एकाएक कुछ कहा जाए कि एक एग्ज़ाम होगा, जाहिर सी बात है कि समय लगेगा। मैं यहाँ नहीं कर रहा हूँ, सबकी पक्ष में नहीं लेके कर रहा हूँ, कुछ अभ्यर्थी को यहाँ नाराज़गी होगी जिनका एकेडमिक कम है वो। लेकिन एक चीज़ देखिए कि एक लंबा समय फिर से जाएगा, इसके बाद आप करवाते रहिए ना SUPER TET या जो भी टेट करवाना है करवाते रहिए, क्योंकि जो अभ्यर्थी बच रहे हैं ना वो सातवें फेज़ में। इधर देखिए मामला, मेन मामला क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। जो दिसंबर, देखिए जब वो छठा चरण जब चल रहा था, तो छठा चरण चल, जब चल रहा था तो दिसंबर वाले सीटेट जो अभ्यर्थी पास थे ना दिसंबर वाले, और मेरे ख्याल से जनवरी वाले। तो ये जो पास थे अभ्यर्थी वो कोर्ट भी गए थे कि नहीं हमें अप्लाई करने का मौका दिया जाए, ये किया जाए, वो किया जाए। तो उनको कहा गया था कि नहीं, इसके बाद जो शिक्षक बहाली होगा उसमें मौका मिलेगा, लेकिन इसमें नहीं मिल सकता क्योंकि नोटिफिकेशन इस समय आया, ये सारी चीज़ है। तो वो पास है, तो ये विभाग के पास भी सारा इन्फॉर्मेशन गया हुआ है। तो ये कोर्ट का भी मामला थोड़ा है। और यहाँ पे चलिए वो मामला अलग है, हम चर्चा कर रहे थे यहाँ पे कि SUPER TET सातवें फेज़ में ही लागू होगा, ये इन्होंने नहीं लिखा है। कि SUPER TET सातवें फेज़ में ही लागू, ये इन्होंने नहीं लिखा है। लेकिन ये जो बहाली होगी ये ऑनलाइन होगा, सेंट्रलाइज होगा, ये पहले से कहा गया है। और मेरे ख्याल से रिक्रूटमेंट बोर्ड का भी मामला आ सकता है। एक बोर्ड मतलब गवर्नमेंट चाहे तो बोर्ड उन्हें बनाना ज़रूरी होगा। जब ऑनलाइन होगा तो जाहिर सी बात है एक बोर्ड वगैरह बनना चाहिए। और रिक्ति वगैरह आकलन करते हुए पूरा ऑनलाइन होगा तो पूरा चयन की जो प्रक्रिया है उसको देखने के लिए एक बोर्ड बनना चाहिए। चयन की प्रक्रिया पूरा सेंट्रलाइज तरीके से और विभाग के पास होना चाहिए। जैसे इस समय देख रहे होंगे आप कि कहीं कभी 25 तारीख को, कभी 2 तारीख को, कभी इस तारीख को, कभी उस तारीख को नियुक्ति पत्र मिलने जा रहा है, कहीं अभी तक काउंसलिंग ही नहीं हुआ है। तो ये सारी चीज़, रिक्ति भी बहुत ज़्यादा रह गया है। तो ये सारी चीज़ को कंट्रोल करने के लिए एक बोर्ड बनना चाहिए और पूरा चयन प्रक्रिया वो करेगा। अब बाद में जो बच जाता है ना कि नियुक्ति पत्र बांटना, ये सारी चीज़, वो वेरिफिकेशन वगैरह, वो जो भी चीज़ होता है ना, मतलब लास्ट वाला स्टेप, सबसे लास्ट वाला वेरिफिकेशन नहीं, मतलब जो पिक्चर देख के हाँ आप ही हैं, हाँ तो जैसे सर्टिफिकेट बांटा जाता है ना, वो प्रोसेस इनसे करवा लिया जाए। अब ये क्यों नहीं ख़त्म किया जा सकता, मतलब नियोजन इकाई वगैरह, इसलिए क्योंकि कंट्रोल कौन करेगा, को कंट्रोल करने के लिए कुछ ना कुछ होना चाहिए। तो इसलिए इस विभाग को आप रख के केवल देख रेख करने के लिए रख दें, बाकी सब चयन प्रक्रिया वगैरह ऊपर से करें तो अच्छा होगा, बाकी सब कंट्रोल अपने पास रखे तो। क्योंकि कहीं दहेज, आपने लिखा है कि दहेज के लिए नहीं चाहिए, दहेज के लिए एक एक मामला मैं बता रहा हूँ कि वहाँ कहा गया कि दहेज के लिए घोषणा पत्र चाहिए, शपथ पत्र नहीं चाहिए। नवादा में चाहिए, उन्हें चाहिए क्या शपथ पत्र चाहिए। मुंगेर से मेरे पास फ़ोन आया था तो वहाँ से कह रहे कि सर वहाँ तो ये मांग रहे, शपथ पत्र मांग रहे दहेज वाला। तो ये सारे मामले ना मतलब शांत नहीं किया जा सकता, कितने जगह आदमी फ़ोन करे, कितने जगह बातचीत करेगा। तो इसलिए ये सारा चयन प्रक्रिया सेंट्र मतलब सेंट्रल में, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं, बिहार गवर्नमेंट के पास एक जगह रहना चाहिए। तो वो ठीक है, बहुत अच्छा इन्होंने लिखा कि सातवें फेज की बहाली ऑनलाइन होगी। बाकी ये कहाँ लिखा है कि SUPER TET सातवें फेज में ही लागू होगा, तो ये अच्छा बात है, इन्होंने अच्छा लिखा है। इन्होंने आगे लिखा, हाँ ये जरूर है कि विभागीय प्रस्ताव पर फैसला सीएम इसी बजट सत्र में ले सकते हैं, यानी इसी बजट सत्र में ले सकते हैं कि जो आगे का जो आगामी होगा वो बीटेट पहले होगा, बीटेट होने के बाद आपका SUPER TET हो जाएगा। ऐसा हो सकता है क्योंकि बीटेट के संदर्भ में भी इंतजार करके बीटेट या SUPER TET होगा, ये सारी चीज़ हो सकते हैं तो बजट सत्र में ले सकते हैं। लेकिन ये लागू कब से होगा ये कहना फैसला से पहले सही नहीं। गजब, ये इन्होंने फिर से थोड़ा सा लिखा है कि बजटीय सत्र में ले सकते हैं, लेकिन ये लागू कब से होगा ये कहना फैसला से पहले सही नहीं। अब इन्होंने थोड़ा सा और खुल के लिख दिया है कि ये लागू कब से होगा ये कहना फैसला से पहले सही नहीं है। तो जाहिर सी बात है, अच्छा है ये इन्होंने जो लिखा है कि सही नहीं है कि कब से लागू होगा, लेकिन इन्होंने ये भी क्लियर कर दिया है कि आ, मतलब ये सातवें चरण में इन्होंने यहाँ क्लियर करे कि सातवें फेज़ की बहाली ऑनलाइन होगी, जबकि मैंने ये कहाँ लिखा कि SUPER TET सातवें फेज़ में ही लागू होगा, ये चीज़ उन्होंने नहीं लिखा। चलिए अच्छी बात है, क्लियर मतलब कुछ तो क्लियर हो रहा। और रहा बात लागू करने की बात, तो ये आगे के लिए हो सकता है, आगे के लिए हो सकता है, आगे के लिए कुछ भी हो सकता है। फिलहाल अब देखिए क्या कुछ होता है, ये तो पच्चीस तारीख पच्चीस तारीख को पता चल सकता है, पच्चीस से तीस के बीच में आपको सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा। और यहाँ पे एक चीज़ और मैं कहना चाहता हूँ, इन्होंने एक बार हिंट्स दिया कि मार्च में ये स्टार्ट करेंगे, अप्रैल में जैसे पता चल रहा है स्टार्ट होगा। तो ये स्टार्ट अगर बहाली प्रक्रिया स्टार्ट होगा तो जाहिर सी बात है कोई SUPER TET वगैरह की चर्चा नहीं होनी चाहिए, होगा तो इसके बाद हो सकता है, होने के लिए तो कुछ भी हो सकता है, ये क्लियर होने के लिए कुछ भी हो सकता है। नहीं फिलहाल इन्होंने जिस तरीके से खुल के लिखा है उस तरीके से तो लग रहा है कि ये अच्छी बात है। आइए थोड़ा देख लेते हैं इन्होंने क्या कुछ और अभ्यर्थी करना चाहते हैं। SUPER TET का प्रस्ताव शिक्षा विभाग वापस ले, नहीं तो बिहार में होगा तांडव। एन टी पी सी को रुझान के रूप में आप देख सकते हैं। बहुत सारे अभ्यर्थी बहुत सारी चीज़ कह रहे हैं, लेकिन चलिए ठीक है, जो भी चीज़ें हैं वो अपडेट हमने इस वीडियो में बता दिया। और देखिए जो भी इंफॉर्मेशन हमें मिले या किसी को भी मिले वो अगर दिया जाता है तो ज़्यादा विरोध नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर SUPER TET की चर्चा होने लगती है तो थोड़ा सा तो दिक्कत लगता है अभ्यर्थी, क्योंकि इंतजार कर रहे हैं कि मेरा बहाली प्रक्रिया अब स्टार्ट होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक देखते रहे, बने रहे Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।